ज़िंदगी में बस इतना अमीर होना है, इतना अमीर होना है कि सिक्स बिलियन का नुकसान भी हो जाए तो ज़िंदगी में घंटा फ़र्क ना पड़े और ऐसा बिजनेस करना है कि बिजनेस भी रुक जाए तो पूरी दुनिया में गलबली मच जाए। कल की बात करते हैं कि हम जैसे लोग जो Facebook से व्हाट्सएप, व्हाट्सएप से Instagram और फिर Instagram से स्नैपचैट, स्नैपचैट से यूट्यूब और ले देकर ट्विटर पे जब हम सफ़र करना शुरू करते हैं तो यूं ही हमारे दिन कट रहे होते हैं। और जब व्हाट्सएप यूज़ ना कर रहे हों तो ऐसा लगता है कि ज़िंदगी तो जैसे चल ही नहीं सकती व्हाट्सएप पे किसी का रिप्लाई किए बगैर, किसी को मैसेज किए बगैर। लेकिन कल जब छः घंटे इन तमाम सोशल मीडिया के बगैर हम ने गुजारे हैं तो शायद ज़िंदगी के सबसे ज़्यादा कंस्ट्रक्टिव, प्रोडक्टिव, क्रिएटिव छः घंटे गुजरे हमारे माँ बाप के मुताबिक। सबसे इंटरेस्टिंग बात तो ये है कि जब ये तमाम चीज़ें कल चलना बंद हो गई थी तो हमने ये समझा था कि इंटरनेट ही बंद हो चुका है। और सबसे ज़्यादा गालियाँ तो पीटीसीएल यूज़र्स वालों ने पीटीसीएल वालों को दी थी, जबकि बेचारों को कोई कसूर ही नहीं था। और मेरे साथ तो कल बहुत ही मज़ेदार वाक़या हुआ कि जब मैंने गुस्से में आकर अपना राउटर ही रीसेट कर डाला और पीछे अब्बू बैठे यूट्यूब पर ख़बरें देखते हुए मुझे जिन नज़रों से देख रहे थे, उसके बाद मुझे अंदाज़ा हुआ कि मसला Mark Zuckerberg भाई का था। उन्होंने तीन ऐप्स तो ख़रीद ली, चलाई उनसे एक भी नहीं जा रही है। लेकिन आपने इससे सीखा क्या? मैंने तो इससे ये सीखा कि भाई जब आप एक चीज़ ख़रीद लें और उस चीज़ में आपको कामयाबी मिल जाए तो ज़्यादा ये लालच नहीं करनी चाहिए। मार्क ज़ुकरबर्ग ने भी यही किया, जब Facebook बना ली थी, उसके ऑनर बन गए थे, तो क्या ज़रूरत थी व्हाट्सएप और तो और हर तीसरे चौथे दिन व्हाट्सएप पर एक नई अपडेट लाने की, फिर तो फिर Facebook पे भी नई अपडेट चाहिए और फिर Instagram पे भी अपडेट चाहिए। और इतना क्रिंज फैला हुआ है कि Facebook ही बैठ गई, Facebook तो बैठ साथ साथ Instagram और व्हाट्सएप को भी बिठा गई। बीस मिनट में पाँच मिनट की रिकवरी मिली तो फिर बैठ गई। लेकिन क्या आपने कभी सोचा है कि Facebook down का मतलब क्या होता है?